अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं Pardesi Vibe और मैं हूं आपका दोस्त Hashim Umar. Canada tourist visa का आज है session number 36। So let's start questions and answers. पहला क्वेश्चन है मानो बिली का, भाई मैं सऊदी अरब से हूं, हस्बैंड वाइफ ने अगर एक साथ सऊदी से कनाडा का अप्लाई करना है तो क्या प्रोसीजर है, आपसे कांटेक्ट कैसे किया जा सकता है? अप्लाई करने का तरीका सेम ही है, जो फॉर्म्स होंगे वो दोनों के अलग अलग होंगे और अलग अलग फिल होने हैं। जैसे कि फैमिली इंफॉर्मेशन फॉर्म है 5257 बी फॉर्म है, 5257 ई फॉर्म है, तो ये आपके अलग अलग फिल होंगे। और आपसे कांटेक्ट, मेरे से कांटेक्ट करना है तो ये नीचे ईमेल है और आई और आप व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एन ए एडिटिंग का, बाई ट्रकिंग पे कब वीलॉग्स आ रहे हैं, like how to get licence and trucking schools. इंशाल्लाह एक वीक के अंदर अंदर मैं ट्रकिंग पे वीलॉग्स शुरू कर दूंगा। उमे वीलॉग्स का क्वेश्चन है, भाई मैं भाई my husband is applying for two months visit visa, तो उनकी ट्रैवल प्लान क्या हम वीक वाइज बना सकते हैं? मींस 15 डेज कैलगरी में, 15 डेज टोरंटो में, 15 डेज वैंकूवर और 15 डेज नोवा स्कोशिया। जी आप बना सकते हैं, लेकिन आपको फिर अपना जो फाइनेंस वाला सेक्शन है उसको अच्छा खासा शो करना पड़ेगा, यानी कि अपनी अर्निंग्स जो है ना वो अच्छी खासी दिखानी पड़ेगी। क्योंकि जब आप फॉर एग्जांपल आप वैंकूवर में भी पंद्रह दिन रहना है आपने और नोवा स्कोशिया, तो इनके दरमियान तकरीबन छः से सात हजार किलोमीटर का सफ़र है। फॉर एग्जांपल आप लाहौर से जिस तरह इस्तांबुल जाना तो लग जाते हैं तकरीबन छः सात हज़ार किलोमीटर, इतना तो बनता होगा अप्रॉक्सीमेटली। तो कनाडा इतना बड़ा, तो अब जब आप इतनी लंबी ट्रैवलिंग करेंगे तो वीज़ा ऑफिसर के जेहन में आता है Vancouver is also most expensive city in the Canada. तो जब आप इतना ट्रैवल करेंगे और इतने एक्सपेंसिव सिटीज में रहेंगे तो फिर आपको जो फाइनेंस वाला सेक्शन है उसको फिर अच्छा खासा दिखाना पड़ेगा। फैजान अली का क्वेश्चन है, भाई स्केड्यूल वन फॉर्म अपलोड नहीं हो रहा, एनी सोल्यूशन? जब ये अपलोड करते हैं तो नीचे नोटिफिकेशन शो होता है, please remove this document, thanks. देखें रिमूव द डॉक्यूमेंट जो राइट साइड पे आपको शो हो रहा है तो वो इशू नहीं है। इशू देखें जहां पे ये येलो स्ट्रिप आ रही है रिमूव द डॉक्यूमेंट, उसकी राइट लेफ्ट साइड पे, सॉरी लेफ्ट साइड पे जब आप देखेंगे तो वहां पे आएगा अपलोडेड डॉक्यूमेंट ग्रीन कलर में। अगर अपलोडेड डॉक्यूमेंट ग्रीन कलर में आ रहा है और लेफ्ट साइड पे और राइट साइड पे आपको नजर आ रहा है येलो में रिमूव द डॉक्यूमेंट, तो कोई इशू नहीं है। समीर समीर गोर खाल, खाली वीलाक्स का क्वेश्चन है, सर मैं कतर में हूँ, कनाडा का मल्टीपल वीजे के लिए कतर बैंक स्टेट कतर का बैंक स्टेटमेंट दिखाना सही होगा और नेपाल का बैंक स्टेटमेंट? मैं सोच रहा हूँ कि कहाँ का बैंक स्टेटमेंट बना के अप्लाई करूँ, प्लीज रिप्लाई। दोनों का आप स्टेटमेंट बेशक तीन चार बैंक स्टेटमेंट्स हों आप दिखाएं, अच्छा है ना, आपकी फाइनेंस वाला सेक्शन अच्छा होगा। उसकी देखें इशू जो है वो ये है जो ट्रांजैक्शंस हैं वो वो जेन्युइन होनी चाहिए। बेशक चार बैंक अकाउंट्स हों, पांच पांच बैंक अकाउंट्स हों, सिर्फ आपकी जो ट्रांजैक्शंस हैं वो आपने साबित करना है, या मेरी है, ये मैंने पैसे कमाए हैं, या मैंने कोई बिजनेस है, या मेरी सैलरी है, या मैंने कोई प्रॉपर्टी सेल की है, ये आपने वेरीफाइएबल सबूत लगाने हैं। तो फिर आपकी ये जितने ज्यादा बैंक अकाउंट्स होंगे उतना ज्यादा अच्छा है। उर्दू नॉलेज टीवी का क्वेश्चन है, my bank statement was 45,000 riyal but I was not getting monthly salary. I mentioned my monthly salary 6,000, sometimes I get 10,000, sometimes get nothing. My work is building electrician in Saudi Arabia and in visiting visa I mentioned, and in visiting visa I mentioned same. Okay, can I get visa or not? देखें, इसकी बेस पे आपको ये नहीं आप बोलें कि वीजा इसकी बेस पे मिलेगा या नहीं मिल सकता, और बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। आप ये कह सकते हैं कि ये मेरी फाइनेंस वाले सेक्टर, ये मेरी सैलरी है, ये मेरी बैंक स्टेटमेंट है, क्या मेरा फाइनेंस वाला सेक्शन सही है या नहीं। क्वेश्चन इस तरह करें, ये ना कि मेरे पास पैंतालीस हजार रियाल है क्या मुझे वीजा मिल जाए। भाई वीजा मिलने के लिए और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं, ठीक है। अभी देखिए आपने छह हजार रियाल कहते हैं आपने सैलरी मेंशन कर दी, ये कैसे मेंशन कर दिया आपने? आपने देखना है कि साल में आपके पास आपकी कितनी अर्निंग्स है, उसको बारह पे डिवाइड कर लें और आपकी मंथली सैलरी जो है ना वो आप उतनी मेंशन कर दें। अभी आपने कहा कभी मुझे दस हजार मिल रहे हैं महीने के, कभी कुछ भी नहीं मिल रहा, तो इसका मतलब है ये आपको सैलरी नहीं मिल रही, आप कहीं आजाद काम करते हैं और वो अकाउंट में आपके पैसे आते हैं। अब वो पैसे कहाँ से आते हैं, वो जो चेन है, वो जो लिंक बन रहा है, किस बंदे से आप पैसे लेते हैं, कोई सबूत, कोई उसके साथ आपका क्या तल्लक है, वो आपने लिंक जो है ना वो एस्टेब्लिश करना है। आपके जो अकाउंट में पैसे आपने डाल रहे हैं और कहाँ से आते हैं, किसके पास से आ रहे हैं, वो जो लिंक है ना वो आप एस्टेब्लिश कर देंगे तो ये फिर जेन्युइन पैसे होंगे। अदरवाइज आप कैश डाली जा रहे हैं, डाली जा रहे हैं और अगर आप साबित नहीं कर पा रहे कि ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं तो फिर बेशक जितने लाखों रियाल्स आप अकाउंट में रखें फिर वो वीजा के चांसेस कम हो जाते हैं। शाहिद अली का क्वेश्चन है, brother is it necessary to book return ticket in advance while applying for Canada visitor visa from Pakistan? देखें ये मैंडेटरी या नेसेसरी नहीं है, लेकिन ये आपकी एप्लीकेशन को सपोर्ट करती है जो रिटर्न टिकट है, क्योंकि जो लोग इधर आते हैं फिर वो वापस नहीं जाते, तो आपने जो इमिग्रेशन ऑफिसर है या जो आप, आप जो भी बंदा आपकी एप्लीकेशन को चेक कर रहा है उसको आपने दिखाना है कि मैं वापस पाकिस्तान आऊंगा, तो उसके लिए रिटर्न टिकट। अब रिटर्न टिकट सस्ती किस तरह आपने लेनी है ये भी आपको पता होगा अगर आप मेरा चैनल शुरू से फॉलो कर रहे हैं।
शाह शहजाद रियाज खान का क्वेश्चन है, is signature required for this form if submitting online application? ये आप फैमिली इंफॉर्मेशन फॉर्म की बात कर रहे हैं, तो सिग्नेचर आपने जरूर करने हैं। जब उन्होंने लिखा हुआ है कि यहाँ पे सिग्नेचर कर दे तो आप क्यों क्यों ये आपको सवाल करना ही नहीं चाहिए, आप जरूर सिग्नेचर करें। और फैमिली इंफॉर्मेशन में मेरा ख्याल है चार सेक्शंस हैं, ए बी सी डी, हर जगह पे आपने साइन नहीं करने। एक अभी केस मेरे पास आया था तो उसने चारों जगह पे साइन कर दिया। देखें फॉर एग्जांपल एक जगह पे लिखा हुआ है कि अगर बच्चों वाला खाना है कि आपके कितने बच्चे हैं, नीचे लिखा हुआ है कि अगर आपका कोई बच्चे नहीं है, कोई अडॉप्टेड बच्चा नहीं है या कोई आपका नेचुरल बच्चा नहीं है, तो फिर नीचे साइन करें, ठीक है। फिर नीचे सिस्टर्स एंड ब्रदर्स वाला सेक्शन है कि आपके सिस्टर्स ब्रदर्स अगर कोई नहीं है फिर नीचे साइन करें, तो तब आपने साइन करने हैं। और जो लास्ट सेक्शन डी है वहां पे तो मेरा ख्याल है सब ने करने होते हैं, तो ये थोड़ा पढ़ लें उसके बाद देखें कि साइन करने हैं या नहीं करने, लेकिन जहां पे करने हैं वहां पे आपने जरूर करने हैं, ठीक है। आई मीन नॉर्मल सी चीज है, जहां पे लिखा हुआ है वहां पे तो करना ही है। तो ये थे आज के क्वेश्चंस। मजीद अगर किसी के जहन में है कोई क्वेश्चन तो जरूर करें। मैं अभी मसरूफियात अभी मेरी कम हो रही हैं, तो मैं अभी कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह ताला के वीलॉग्स ना रेगुलरली बनाऊं, लोगों के क्वेश्चंस के आंसर ज़रूर दूं। जिस जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर किया वो कर ले, ज़रा लाइक शेयर कमेंट जो भी आपसे होता है वो करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।